नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे अल्कामाइन केमिकल कंपनी के बारे में। इस कंपनी का एनालिसिस करेंगे और ये कंपनी में देखेंगे कि ये स्टॉक में अभी खरीदारी का मौका है या तो फिर अवॉइड करना चाहिए स्टॉक को। अभी इस वीडियो में हम बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। विदाउट वेस्टिंग टाइम चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले और एक चीज़ बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप देखेंगे आज के दिन में एक वीडियो पोस्ट किया गया है जो कि ये जो है ये सारे फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, ठीक है। अगर आप Stock Market में न्यू है तो ये सारे स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए। ये ग्रेट कंपनी है और यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त आपको प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। मैं क्यों उस टाइम पे ब्लू चिप स्टॉक के बारे में नहीं बता रहा था जब स्टॉक मैंने चैनल स्टार्ट किया था, उस टाइम पे ब्लू चिप स्टॉक सारे ऑल टाइम मोमेंटम हाई में चल रहा था, लेकिन अभी बहुत बढ़िया बढ़िया स्टॉक है, बहुत बढ़िया वैल्यूएशन पे मिल रहा है। ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में लेना चाहिए, ठीक है। और उससे पहले फ्रेंड्स और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, मैंने कुछ दिन पहले जब भी जो भी स्टॉक बताता हूँ आप थोड़ा सा खुद का एनालाइज करके खुद अपना पोर्टफोलियो में उसी टाइम पे अगर लेंगे तो बहुत बढ़िया प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा। मैंने कुछ दिन पहले अगर आप देखेंगे यहाँ पे मैंने माजदा का भी वीडियो बनाया था, यहाँ पे वीडियो बना के आपको बताया था कि वहाँ पे एक बहुत अच्छा सा अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पे जंक्शन कंट्रोल देख सकते हैं, मैंने वीडियो बनाने के बाद में 20-25% का मूव हो चुका है। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने वीडियो बना के बताया था उस टाइम पे कि माझागन डॉक में एक बढ़िया सा अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पे बिल्कुल कंसिडर कर सकते हैं। मैंने देखिए आपके सामने ही प्रूफ है, मैंने उस टाइम पे जब बताया था वहाँ पे यहीं पे 11 तारीख को, अभी देखिए तब से एक अच्छा सा मूवमेंट आ चुका है। और मैं क्या बताया था कि स्टॉक को आप सेल मत कीजिए, स्टॉक का प्राइस यहाँ तक आ सकता है, 314 तक आ सकता है, ठीक है। और आप बोलेंगे कि कैसे पता है, ये कुछ एक्सपीरियंस के बाद में ना ये सारी चीज़ पता चल जाएगा आपको भी, ठीक है। तो उसके बाद में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कितना परसेंटेज का मूवमेंट आ चुका है ये जरूर देखिए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जब से बाइंग किए हैं तब से 17% का एक मूवमेंट आ चुका है, जो कितना दिन में, 23 डेज में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ होता है, ठीक है ना। सही टाइम पे हमें बाय करना है और अपना target प्राइस वहाँ पे सेट करके जीटीडी ऑर्डर में रखना है, तो अपना target प्राइस पे आ जाएगा, स्टॉक सेल होके निकल जाएगा, ठीक है। ये सारा चीज़ आपको सेट, सेट करके रखना है। तो अगर आपको पता नहीं कि जीटीडी ऑर्डर कैसे सेट करना है, कैसे एक अच्छा सा स्टॉक को एनालाइज करना है, ये जब दोनों फोल्डर का वीडियो आप अगर दोनों प्लेलिस्ट का पूरा देख लेंगे ना तो आपको काफ़ी कुछ चीज़ समझ में आएगा। उसी के साथ में अगर आप फ्री ले ये सारी चीज़ सीखना चाहते हैं, यहाँ पे swingtrade सारे स्टॉक को देख लीजिए, पोर्टफोलियो रिव्यू सारे देख लीजिए, तो आपको बहुत बढ़िया से Stock Market में नॉलेज आ जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास में स्टॉक एनालाइज करने के लिए टाइम नहीं है, आप बिल्कुल जुड़ सकते हैं मेरे पास में, वहाँ पे मेरे साथ में बिल्कुल जुड़ सकते हैं। यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, आप अपना व्हाट्सअप में ज़रूर पिन करके आपका जो भी डाउट रहेगा आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ के आपका पोर्टफोलियो बढ़िया से बिल्ड करके अच्छा सा ग्रो कर सकते हैं, ठीक है। अभी चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे आज का एनालाइज के बारे में। फ्रेंड्स अगर हम देखेंगे अल्कामाइन केमिकल कंपनी में सोलह हज़ार नौ सौ करोड़ का मार्केट कैप है। स्टॉक का अगर पी अभी देखेंगे 62 प्रीमियम पे स्टॉक का प्री ट्रेडिंग हो रहा है। उसके साथ में आरओसी देखिए 55 का आरओसी है और company almost debt free company है। डेट देखिए 0.04 परसेंट का डेट है, जो कि इतना ज़्यादा डेट नहीं है। अगर स्टॉक का ऑल टाइम हाई की बात करेंगे 4749 स्टॉक का ऑल टाइम हाई है। स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है 3300 पे। और ये स्टॉक को मैंने सेल किया था, कौन सा लेवल पे सेल किया था मैं भी आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स। यहाँ पे इस लेवल पे मैंने सेल किया था, इस लेवल पे जब स्टॉक जब स्टॉक एक कंसोलिडेशन होके यहाँ से निकला था, इसी लेवल पे मैं प्रॉफिट बुकिंग किया था 3900। उसके बाद में देखिए कितना दिन से ये स्टॉक कंसोलिडेशन में चल रहा है। देखिए अभी टाइम कितना कंसोलिडेशन, कंपनी बुरा है ये चीज़ मैं बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूँ, कंपनी एक ग्रेट कंपनी है, आपको ज़बरदस्त कमाई करके देगा, ये बिल्कुल सही है, लेकिन सही टाइम पे अपना प्रॉफिट बुकिंग करना भी ये जरूरी है। मैं क्यों swingtrade में ट्रेड करता हूँ वो आप सबको पता है, अगर आप मेरे साथ में जुड़े हुए हैं। देखिए 260 डेज अभी भी 16-17 परसेंट नेगेटिव रिटर्न है और सही टाइम पे हमने प्रॉफिट बुकिंग करके निकल गया। उसके बाद में स्टॉक ऊपर नहीं गया क्या? बिल्कुल गया था, लेकिन मुझे उस टाइम पे कोई ग्रीडी का ही नहीं था, क्योंकि मुझे पता है जब हम एक अच्छा सा इसको मैंने बाइंग किया था कौन सा लेवल पे, यहाँ पे 1000 का लेवल से मैंने बाइंग किया था, ठीक है। यहाँ पे देखिए 1000 का लेवल यहाँ पे मैंने शायद बाइंग किया था, उसके बाद में करेक्शन आया था थोड़ा सा, यहाँ पे भी बाइंग किया था 1000 से लेके यहाँ पे मैंने प्रॉफिट बुकिंग किया 3900 पे, जबरदस्त गेन मुझे मिला यहाँ पे, ठीक है। और सही टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग करना माँगता है, हर कोई बोल देता है कि सही टाइम पे आप बाय कर सकते हैं, लेकिन प्रॉफिट बुकिंग करना भी वो एक चीज़ है कि सही टाइम पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है। अगर प्रॉफिट बुकिंग नहीं करेंगे तो आपका टाइम कंसोलिडेशन चला जाएगा। छोड़िए वो बात, अभी देखते हैं कंपनी के ऊपर अगर आ जाते हैं, यहाँ पे कंपनी एक लगातार एक बढ़िया से रिटर्न कमा के दे रहा है। देखिए 10 साल में 69 परसेंटेज का रिटर्न दिया है, 5 साल में 80 परसेंटेज का रिटर्न दिया है और 3 साल में 113 परसेंटेज का रिटर्न दिया है। एक साल में अगर किसी ने इन्वेस्ट किया है तो भी 35 परसेंट प्रॉफिट में है। और कंपनी का अगर प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, कंपनी लगातार प्रॉफिट पोस्ट कर रहा है। अभी 46 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिला है। अगर ईयर ऑन ईयर के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे जरूर डिक्लाइन नजर आ रहा है। यहाँ पे 84 करोड़ का नेट प्रॉफिट था, अभी 46 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। लेकिन अगर हम बात करेंगे सेल्स के बारे में, सेल्स तो बहुत बढ़िया से ग्रोइंग हो रहा है। अभी 377 करोड़ का सेल्स देखने को मिला है, जो कि दिसंबर क्वार्टर में 324 करोड़ का सेल्स देखने को मिला था पिछले दिसंबर 2020 को। तो यहाँ पे एक अच्छा सा इंप्रूवमेंट भी जरूर नजर आया है कि ईयर ऑन ईयर सेल्स में। लेकिन लास्ट चार क्वार्टर में अगर हम सेल्स के बारे में बात करेंगे, जो कि 1499 करोड़ का सेल्स देखने को मिला है, जो कि अब तक का सबसे हाईएस्ट सेल्स है। अगर हम प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, 271 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिला है, जो कि बहुत जबरदस्त नेट प्रॉफिट है। यहाँ पे देखिए 2010 को यहाँ पे 10 करोड़ का प्रॉफिट आ रहा था, अभी 271 करोड़ का प्रॉफिट आ चुका है, जो मतलब 27 टाइम्स ग्रो हो चुका है नेट प्रॉफिट में।
इसी हिसाब से अगर बैलेंस शीट जाके देखते हैं, अभी आठ सौ पिचासी करोड़ का यहाँ पे बैलेंस शीट में रिजर्व देखने को मिल रहा है, जो कि अब तक का सबसे हाईएस्ट रिजर्व है। उसी बेसिस पर अगर हम बोरोइंग के बारे में बात करेंगे, ओनली बोरोइंग है थर्टी सिक्स करोड़ का ओनली बोरोइंग है। और एक और एक पॉजिटिव साइन देखिए, यहाँ पे हर एक क्वार्टर में, हर एक ईयर में बोरोइंग मैनेजमेंट कम करते जा रहा है। मतलब ये क्या, मतलब बहुत बढ़िया पॉजिटिव साइन है। कंपनी को इंटरेस्ट पे करने भी नहीं पड़ेगा जब बोरोइंग यहाँ पे नहीं रहेगा तो। ये एक बहुत अच्छा साइन होता है। यहाँ पे प्रमोटर का एफिशिएंसी दिखाई देता है। यहाँ पे देखिए प्रमोटर के पास में 72 परसेंटेज का हिस्सेदारी है, जो कि ज़बरदस्त होल्डिंग है। उसके साथ में एफआई के पास में टू परसेंटेज का हिस्सेदारी है और उसके साथ में डीआई के थोड़ा कम हिस्सेदारी है, जो कि 1.2 परसेंटेज का हिस्सेदारी है। पब्लिक के पास में 24.24 परसेंटेज का हिस्सेदारी है कंपनी में है। तो यहाँ पे पब्लिक के पास में एक अच्छा सा होल्डिंग है, जो कि यहाँ पे डीआईए आगे आने वाले दिनों में यहाँ पे अपना स्टेक बढ़ा सकते हैं, क्योंकि जिस हिसाब से यहाँ पे डीआईए थोड़ा थोड़ा बाइंग करते जा रहे हैं, आगे आने वाले दिनों में डीआईएफआई यहाँ पे अपना स्टेक बढ़ाने वाले हैं जरूर। तो इस हिसाब से अगर हम बात करेंगे कौन सा लेवल पे हमें बाय करना चाहिए, ये भी जरूर हमें समझना पड़ेगा। तो इस हिसाब से फ्रेंड्स अभी अगर देखेंगे ये कितना दिन का कंसोलिडेशन है, अराउंड एक साल। अगर आप इस स्टॉक में अभी बाइंग करते हैं तो बिल्कुल एक साल पुराना प्राइस पे आप बाय कर रहे हैं, देख रहे हैं ना, तो पिछला एक साल पुराना प्राइस पे आप बिल्कुल ये स्टॉक अभी भी खड़ा है। तो इस हिसाब से अगर आप इस लेवल पे बाइंग का प्लान बनाते हैं तो भी ठीक है। क्यों क्यों उसका पीछे की रीजन देखिए, जब मार्केट में कंसोलिडेशन स्टार्ट हुआ, जब मार्केट अभी 200 डे मूविंग एवरेज पे गिरा, उसके बाद में फिर से एक बार तो यहाँ पे ब्रेक करके ऊपर आ चुका था, लेकिन ये सस्टेन नहीं हो पाया मार्केट में। जिस हिसाब से मार्केट नेगेटिविटी गया तो वहाँ पे ये मार्केट में यहाँ पे भी करेक्शन आया, लेकिन अभी 200 एक हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज को ब्रेक कर चुका है। ये जो रेड कलर का लाइन है यहाँ पे हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है, ये जो ब्लैक कलर का लाइन है टू हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है। फ्रेंड्स अगर आपको ये चार्ट पैटर्न सेट करना अगर आपको सीखना है तो यहाँ पे प्लेलिस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और कैसे हम हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज को सेट करते हैं, कैसे आरएसआई को सेट करते हैं, ये सारी चीज़ें अगर सीखना है तो ये प्ले यहाँ पे सॉरी डिस्क्रिप्शन में आप आके आप ये इंपॉर्टेंट वीडियो का लिंक पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स इस हिसाब से मुझे लग रहा है यहाँ पे अगर आपको बाइंग करना है तो बिल्कुल बाई कर सकते हैं स्टॉक में, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो इस हिसाब से आपको ये स्टॉक में ऑल टाइम हाई तक आप लेके चल सकते हैं, जो कि 4723 तक, उस लेवल तक अगर इस स्टॉक में आप पोजीशन बनाते हैं, अगर इस लेवल पे आप एंट्री लेते हैं तो यहाँ पे एक अच्छा सा वॉल्यूम के साथ में भी बाइंग हो रहा है। देखिए आप अगर एक चीज़ नोटिस करेंगे, यहाँ पे बढ़िया सा वॉल्यूम के साथ में यहाँ पे बाइंग स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ से अगर आप एंट्री लेते हैं तो भी इतना ज़्यादा रिस्क नहीं है, क्योंकि टाइम कंसोलिडेशन हो चुका है। उसके बाद में यहाँ पे हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज को ब्रेक करके आ चुका है। तो यहाँ पे इस लेवल पे अगर आप एंट्री लेके चलते हैं तो यहाँ पे आपका target कितना दिन कितना target रहता है, देखिए यहाँ पे 43% का target आपका अचीव हो सकता है, जो कि इसके लिए आपको सिक्स टू एक साल भी लग सकता है। ऐसा बिल्कुल भी मैं भी कोई भी दावा नहीं कर रहा हूँ कि आपको वन मंथ्स में target अचीव हो जाएगा, टू मंथ्स में target अचीव हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी मैं नहीं बोल रहा हूँ। आपको मिनिमम तो एक साल के लिए तो कोई भी स्टॉक बाई कर रहे हैं तो सारे स्टॉक में मैं आपको बताता हूँ थर्टी परसेंटेज का मिनिमम गेन होना चाहिए।
तो मिनिमम थर्टी परसेंट तो हमें एक साल में अचीव करना है, ठीक है। मिनिमम थर्टी परसेंट अगर होता है तो ये स्टॉक में फोर्टी थ्री परसेंटेज का गेन है। अगर एक साल में फोर्टी थ्री परसेंटेज का गेन अचीव हो जाता है तो हमारे लिए बहुत बढ़िया सी बात है, ठीक है। और उसके बाद में और एक देखिए, कंपनी का फंडामेंटल बहुत स्ट्रांग है और कंपनी में देखिए अभी फिफ्टी परसेंट का एनालिस्ट बोल रहे हैं कि स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं, ठीक है, जो कि बहुत बढ़िया है। उसके साथ में कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है, थोड़ा सा रिस्क है, एक चीज़ को भी बिल्कुल हमें इग्नोर नहीं कर, कर नहीं करना चाहिए, क्योंकि एक स्मॉल कैप कंपनी है, सोलह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, तो थोड़ा सा वोलेटाइल रहेगा ये स्टॉक में। अगर आपको सही लगता है तो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, अगर आप इसका लॉन्ग टर्म की चार्ट पैटर्न देखेंगे, कंपनी ने क्या लगातार रिटर्न दिया है, यहाँ पे तीस हजार परसेंटेज का रिटर्न दिया है कंपनी ने लॉन्ग टर्म में, ठीक है। तो ऐसे ही सब कंपनी में तो हम swingtrade करेंगे, बहुत जबरदस्त गेन लेंगे। जो कंपनी का फ्यूचर ब्राइट है और आगे आने वाले दिनों में जबरदस्त कंपनी ग्रो कर सकता है, उसी कंपनी में अगर हम लगातार swingtrade करते जाएंगे, लगातार कमाते जाएंगे। देखिए पाँच साल में ये स्टॉक ने क्या शानदार रिटर्न दिया है, सत्रह सौ परसेंटेज का रिटर्न दिया है, ठीक है। देखिए आप जो बोल रहे हैं ना, अभी मैं हमेशा थर्टी परसेंटेज की बात कर रहा हूँ। थर्टी परसेंटेज में अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं कितना परसेंटेज ग्रो होता है हमारा पोर्टफोलियो, वो भी देखिए। अगर आप लगातार वीडियो देख रहे हैं तो आपको जरूर पता होगा, आपको याद भी रह गया होगा। यहाँ पे देखिए थर्टी परसेंटेज हम ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रखते हैं, थर्टी परसेंटेज का एक्सपेक्टेशन है। आपको पता है, जो हमारे ग्रुप में जुड़े हुए हैं उनको भी मालूम है, थर्टी परसेंट कुछ भी नहीं है, उससे ज़्यादा भी कमाई हो जाता है, ठीक है। क्योंकि आपने देखा होगा यहाँ पे जंक्शन कंट्रोल क्या ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, आपने देखा होगा यहाँ पे जेपी पावर क्या ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, ठीक है। तो उससे ज़्यादा कमाई होगा, उससे कोई हमें टेंशन नहीं है। लेकिन जब मार्केट गिरता है उस टाइम पे हमें होल्ड करना है, ये चीज़ हमारा अगर सही रहेगा तो हम अच्छा सा क्वालिटी स्टॉक में अगर एंट्री लेते हैं, मार्केट जब गिरता है उस टाइम पे इन्वेस्टमेंट बढ़ाना है, उस टाइम पे पैनिक में सेल नहीं करना है। यहाँ पे देखिए थर्टी परसेंटेज का गेन एक्सपेक्टेशन हम रखते हैं और एक लाख का इन्वेस्टमेंट अभी लमसम में चल रहे हैं, उस हिसाब से दस साल में हमारा पोर्टफोलियो फोर्टीन टाइम्स ग्रो हो सकता है। इतना रिटर्न कहाँ पे मिलता है फ्रेंड्स, कहाँ पे मिलता है? जॉब के साथ में अगर आप swingtrade करके इतना अच्छा सा गेन ले लेते हैं, और क्या चाहिए आपको। और देखिए यहाँ पे एक बीस साल का होराइजन ले लीजिए, दस साल में आपने देखा, बीस साल में देखिए क्या जबरदस्त रिटर्न है, वन करोड़ नाइन्टी लाख रुपए बन रहा है एक लाख कैपिटल से। तो यही होता है Stock Market का पावर, उसी के साथ में कंपाउंडिंग के पावर, उसी के साथ में अगर आप swingtrade करेंगे तो बहुत जबरदस्त रिटर्न लेंगे। लेकिन आप बोले कि नहीं मैं लॉन्ग टर्म करना चाहता हूँ, कीजिए ना, लॉन्ग टर्म कीजिए, एफडी से भी बहुत जबरदस्त रिटर्न मिलेगा। लॉन्ग टर्म में देखिए कितना बड़ा वेल्थ बन रहा है आपका। अगर आप अगर आप twenty percent C A G R long term में आप गेन कर लेते हैं तो आपका एक लाख थर्टी एट लाख बन रहा है यहाँ पे ट्वेंटी ईयर्स में।
थर्टी एट लाख बन रहा है ना, लेकिन अगर हम swingtrade कर रहे हैं तो कितना बन रहा है, वन करोड़ नाइन्टी लाख। कितना बड़ा डिफरेंस है पता चला ना आपको। ये सब अचीव हो सकता है, लेकिन सही टाइम पे स्टॉक में एंट्री लेना, सही टाइम पे जीटीटी ऑर्डर लगा के प्रॉफिट बुकिंग करना और सही टाइम पे और पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन रखना, ये सारा चीज़ सीख समझ के अगर Stock Market में आप लेते हैं ना एंट्री, तो आपको कभी भी Stock Market में लॉस नहीं होगा। हाँ, हो सकता है कुछ टाइम के लिए हो सकता है, कोविड के टाइम पे जैसा हुआ हो सकता है, अभी एक दो महीना पहले जैसा हुआ ऐसा हो सकता है, लेकिन ओवरऑल जो आपका जो जर्नी रहेगा, जर्नी हमेशा थर्टी परसेंट सीजर आपका बनता रहेगा, ठीक है। अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं तो बिल्कुल आप मेरे साथ में जुड़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मेरे साथ में कांटेक्ट कर सकते हैं। अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो इमीडिएटली चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। Thank you friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में। हैप्पी राम राम।